Hind PCS maker official YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। तो देखिए फ्रेंड्स, हम लोग एडुटेरिया का जो सामान्य अध्ययन जो हम लोग पढ़ रहे थे तो फिर उसको आगे आज हम लोग कंटिन्यू करते हैं। फ्रेंड्स देखिए ये एडुटेरिया का सामान्य अध्ययन है, ये all state PCS exam, Bihar SSC, BPSC, SSC, railway, banking सभी एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए फ्रेंड्स, ये टोटल जो practice set मैं करवाऊंगा आपको, मैं प्रॉमिस किया हूं कि 100 practice set करवाऊंगा, तो प्लीज़ मैं ज़रूर करवाऊंगा। PCS maker YouTube channel से आप लोग जुड़ जाइए, क्योंकि फ्रेंड्स आज मैं फिर जो practice set 51 से लेके 55 तक यानी total number of 5 practice set करवाने वाला हूँ। तो देखिए 51 का फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं और इसका राइट आंसर बताइएगा। तो फर्स्ट क्वेश्चन है कि आज़ाद दस्ता का गठन किसके द्वारा किया गया? ऑप्शन नंबर ए जयप्रकाश नारायण के द्वारा। देखिए फ्रेंड्स ये रिविजन वीडियो, ठीक है। नेक्स्ट है 2 नंबर के ऋग्वेद में बिहार के लिए किस शब्द का प्रयोग किया गया है? ऑप्शन नंबर बी कीकट। 3 नंबर क्वेश्चन है क्या असहयोग आंदोलन के दौरान बिहार में the Motherland नामक अखबार का प्रकाशन किसके द्वारा शुरू किया गया? ऑप्शन नंबर ए मजहरुल हक के द्वारा। 4 नंबर क्वेश्चन है कि कौटिल्यकृत अर्थशास्त्र में राज शब्दोपजीवी संघ शब्द का प्रयोग किसके लिए किया गया? ऑप्शन नंबर बी लिच्छवी के लिए। तो लिच्छवी के लिए राज शब्दोपजीवी संघ शब्द का प्रयोग किया गया। अगला है 5 नंबर कि बिहार विद्यापीठ की स्थापना कब की गई? ऑप्शन नंबर बी 1921 ईस्वी में। 6 नंबर क्वेश्चन है कि भारत के संविधान के किस अनुच्छेद में विधान परिषद के सृजन और विघटन के उपबंध अंतर्विष्ट है? ऑप्शन नंबर बी अनुच्छेद 169 में। 7 नंबर क्वेश्चन आपका कि महाधिवक्ता निम्नलिखित में से किसके प्रसाद पर्यंत पद धारण करता है? ऑप्शन नंबर सी राज्यपाल के। 8 नंबर क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान की प्रस्तावना में पंथ निरपेक्ष शब्द किस वर्ष जोड़ा गया था? ऑप्शन नंबर सी 1976 ईस्वी में। 9 नंबर क्वेश्चन है कि भारत में पंचायती राज व्यवस्था की शुरुआत कब हुई? ऑप्शन नंबर ए 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ में हुई थी और सबसे पहले राजस्थान में शुरू हुई थी। 10 नंबर क्वेश्चन है कि ली कमीशन निम्नलिखित में से किससे संबंधित था? ऑप्शन नंबर ए भारतीय सिविल सेवा से यह संबंधित था। अगला क्वेश्चन है आपका 11 नंबर कि भारत सचिव का पद निम्नलिखित में से किसके द्वारा बनाया गया था? ऑप्शन नंबर सी अठारह सौ अंठावन का भारत शासन अधिनियम के द्वारा। 12 नंबर क्वेश्चन है आपका कि भवानी मंदिर की रचना किसके द्वारा की गई थी? Option number A Arvind Ghosh के द्वारा की गई थी। 13 नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किसने भारत में अंग्रेजी शिक्षा की नींव डाली? ऑप्शन नंबर डी अठारह सौ चार, अठारह सौ तेरह का चार्टर एक्ट के तहत।
General committee of public instruction 1823 के तहत और प्राच्यविद एवं आंग्लविद विवाद के तहत। तो right answer option number D हो जाएगा, एक दो तीन सही है। अगला क्वेश्चन है आपका फोर्टीन नंबर कि फिनिक्स फॉर्म की स्थापना किस व्यक्ति द्वारा की गई थी? Right answer option number A Mahatma Gandhi के द्वारा। पंद्रह नंबर क्वेश्चन है कि हिंदू महासभा की स्थापना कब हुई? ऑप्शन नंबर बी 1915 में। सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किनका संबंध हमारे राष्ट्रध्वज के डिजाइन से है? Option number A Pingali Venkayya. Seventeen number question है कि निम्नलिखित में से सैदिक साहित्य का सही क्रम कौन सा है? ऑप्शन नंबर बी वैदिक साहित्य, ब्राह्मण, आरण्यक और उपनिषद। तो ये वैदिक साहित्य, सॉरी यहाँ पे सैदिक प्रिंटिंग है तो यहाँ वैदिक साहित्य का सही क्रम देखिएगा, वैदिक साहित्य का सही क्रम कौन सा है? तो ऑप्शन नंबर आपका बी हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है आपका एटीन नंबर कि निम्नलिखित में से कौन सी लिपियां अशोक के अभिलेखों में प्रयुक्त हुई है? तो राइट आंसर हो जाएगा friends option number B Brahmi, Kharosthi एवं अरमाइक। तो ये जो अशोक के अभिलेखों में जो प्रयुक्त लिपि है वो ब्राह्मी है, खरोष्ठी है एवं अरमाइक लिपि है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है आपका नाइनटीन नंबर, इसको देखिएगा, इसका मैच करना है कि ये लेखक और उसकी रचनाएँ। तो देखिएगा नाइनटीन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगर हम बात करें मेगास्थनीज, तो मेगास्थनीज ने इंडिका नामक पुस्तक लिखा, टॉलमी टॉलमी ने जियोग्राफी और प्लिनी ने नेचुरल हिस्टोरिका और हेंग सांग ने सी यू की की रचना की थी। तो right answer option number C हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका बीस नंबर कि किस काल में सर्वप्रथम कृषि उत्पादन शुरू हुआ? ऑप्शन नंबर बी नवपाषाण काल में। इक्कीस नंबर क्वेश्चन है आपका कि शेरशाह और अकबर के बीच भूराजस्व प्रशासन के संबंध में कौन सा व्यक्ति संबंधित था? Option number D Todarmal. Twenty two number question है कि सिक्कों पर टकसाल का नाम लिखवाने एवं अपनी छवि अंकित करने की प्रथा किसने शुरू की? ऑप्शन नंबर सी जहांगीर ने। ट्वेंटी थ्री नंबर क्वेश्चन है कि चोल साम्राज्य की स्थापना किसने की थी? ऑप्शन नंबर सी विजयला विजयालय ने। विजयालय ने चोल साम्राज्य की स्थापना की थी। ट्वेंटी फोर नंबर क्वेश्चन है कि इनमें से किस राज्य में अरावली की पहाड़ियाँ हैं? ऑप्शन नंबर ए राजस्थान में। ट्वेंटी फाइव नंबर क्वेश्चन है आपका कि निम्नलिखित में से कौन सी भू आकृति का निर्माण नदी की अपरदन क्रिया द्वारा होता है? Option number A gorge. Twenty six number question है कि निम्नलिखित में से कौन वलित पर्वत उदाहरण नहीं है? Option number D Sierra Nevada. Rocky, Andes और हिमालय ये वलित पर्वत का उदाहरण है, लेकिन सियरा नेवादा जो है वह वलित पर्वत का उदाहरण नहीं है। ट्वेंटी सेवन नंबर क्वेश्चन है कि दलहन तथा तिलहन में सर्वाधिक उत्पादन करने वाले राज्य है। Option number A Madhya Pradesh. Twenty eight number question की निम्न में से किस देश में ग्रेट स्लैब झील स्थित है? Option number D Canada.
ट्वेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन कि निम्न में से किस गोलार्ध में हम्बोल्ट जलधारा बहती है? ऑप्शन नंबर डी दक्षिणी गोलार्ध में। थर्टी नंबर क्वेश्चन है कि चुक्सी सागर निम्नलिखित में से कहाँ स्थित है? ऑप्शन नंबर डी आर्कटिक महासागर में। थर्टी फर्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि सुदूर दक्षिण में स्थित लैंडलॉक्ड देश कौन सा है? Option number C Lesotho. Thirty two number question है आपका किलिमंजारो पर्वत किस देश में स्थित है? ऑप्शन नंबर सी तंजानिया में। थर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन है आपका कि पोलर सिल्क रोड निम्नलिखित में से कौन देश बना रहा है? ऑप्शन नंबर बी चीन। थर्टी फोर नंबर क्वेश्चन है कि भारत के कितने राज्य पाकिस्तान के साथ सीमा साझा करते हैं? ऑप्शन नंबर बी तीन। थर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन है कि इको मार्क का चिन्ह क्या प्रदर्शित करता है? ऑप्शन नंबर ए लेबल लगाने की व्यवस्था। थर्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन है कि चिकित्सा के क्षेत्र में गोल्डन आवर इनमें से किससे संबंधित है? Option number C heart attack से। थर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन है आपका, एक व्यक्ति दुर्घटना में घायल हो गया, उसके रक्त समूह की जांच के लिए समय नहीं है, तो उसे निम्न में से कौन सी रक्त दिया जाना चाहिए? Option number D O negative. Thirty eight number question है कि जब तक व्यक्ति वृद्ध होते जाता है तो सामान्यतः उसका रक्त का दाब बढ़ जाता है, तो ऑप्शन ए आपका सही है। अगला थर्टी नाइन नंबर कि क्रोमेटोग्राफी की तकनीक का प्रयोग किस कार्य में होता है? ऑप्शन नंबर सी द्रव्य मिश्रण से पदार्थों को अलग करने में। अगला है फोर्टी नंबर क्वेश्चन कि स्तंभ बी में दिए गए स्रोत को स्तंभ ए में दिए गए उत्पाद को मिलाए, तो ये उत्पाद है और इसके स्रोत है, तो फोर्टी का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा राइट आंसर, यानी कि फॉर्मिक अम्ल हो जाएगा चींटी में पाया जाता है, साइट्रिक अम्ल जो होता है वो नींबू में पाया जाता है, टार्टरिक अम्ल जो होता है वो इमली में पाया जाता है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला है फोर्टी वन नंबर कि लोहा जिससे प्राप्त किया जाता है वह है, तो haematite, option number D. Forty two number question है कि एक नैनोमीटर निम्नलिखित में से किसके बराबर होता है? ऑप्शन नंबर बी दस के पावर माइनस सात सेंटीमीटर के। फोर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन है कि पदार्थ के संवेग और वेग के अनुपात में कौन सी भौतिक राशि प्राप्त की जाती है? ऑप्शन नंबर बी द्रव्यमान। फोर्टी फोर नंबर क्वेश्चन है कि सड़क पर चलने की अपेक्षा बर्फ पर चलना कठिन है क्योंकि बर्फ में सड़क की अपेक्षा घर्षण कम होता है, तो ऑप्शन डी आपका सही है। फोर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन है कि प्रतिरोध का मान क्या होगा यदि प्रतिपथ में विद्युत धारा 10 एम्पियर तथा विभवांतर 12 वोल्ट हो? Option number A one point two ohm. Forty six number question है कि यदि चलती हुई वस्तु का वेग दोगुना हो जाए तो वस्तु की गतिज ऊर्जा क्या होगी? ऑप्शन नंबर डी चार गुना।
फोर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन है कि मरुस्थल में मृग मरीचिका उत्पन्न होने के क्या कारण है? ऑप्शन नंबर बी प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन। इसका आंसर आप लोग मैच कर लीजिएगा। नेक्स्ट है फोर्टी एट नंबर के सेल्सियस स्केल पर मानव शरीर का सामान्य तापमान होगा। ऑप्शन नंबर सी सैंतीस डिग्री सेल्सियस। और फ्रेंड्स अगर हम बात करें केल्विन में तो याद रखिएगा तीन सौ दस केल्विन इसका मानव डिग्री मानव का जो सेल्सियस होता है, ठीक है। अगला है आपका 49 नंबर क्वेश्चन कि किस सिद्धांत पर जेट इंजन कार्य करता है? ऑप्शन नंबर सी रैखिक संवेग संरक्षण पर। 50 नंबर क्वेश्चन है कि फाउंटेन पेन के आविष्कारक कौन है? ऑप्शन नंबर ए वाटरमैन। अब कुछ स्मरणीय तथ्य को देखते हैं। यूरोप यूरोप महाद्वीप, तो देखते हैं प्राय प्रायद्वीपों का प्रायद्वीप कहा जाता है यूरोप महाद्वीप को। यूरोप की सबसे लंबी नदी कौन है? तो वोल्गा नदी। फैशन की नगरी के रूप में जाना जाता है फ्रांस को। विश्व का अन्य भंडार के रूप में जाना जाता है यूक्रेन को। प्रसिद्ध ब्लैक फॉरेस्ट स्थित है जर्मनी में। झीलों का देश कहा जाता है फिनलैंड को। यूरोप का भारत कहा जाता है इटली को, कृषि प्रधान देश होने के कारण। फ्रांस को यूनाइटेड किंगडम से अलग करता है English Channel. Playground of Europe के नाम से जाना जाता है स्विट्जरलैंड को। इटली की गंगा कहा जाता है पो नदी को। और काकेशस राज्य के रूप में जाना जाता है जॉर्जिया, आर्मेनिया एवं अजरबैजान को। अब देखिए यहाँ पे विभिन्न देश एवं उनके बीच स्थित पर्वत, तो पिरेनीज पर्वत जो है वो फ्रांस एवं स्पेन के मध्य है। आल्प्स पर्वत फ्रांस एवं इटली के बीच में है। जूरा पर्वत फ्रांस एवं स्विट्जरलैंड के बीच में है। और वाजेस पर्वत जो है फ्रांस एवं जर्मनी के मध्य है। नेक्स्ट है आपका कि अंटार्कटिका में भारत ने पहला शोध केंद्र स्थापित किया था दक्षिणी गंगोत्री उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में। अंटार्कटिका में भारत ने अपना दूसरा शोध केंद्र स्थापित किया था मैत्री उन्नीस सौ नवासी ईस्वी में। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे इसका आंसर किया, इसको मैच कर लीजिएगा। और नेक्स्ट आते हैं प्रैक्टिस सेट नंबर 52 में और इसका देखते हैं कि फर्स्ट क्वेश्चन क्या है। फर्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किसे भारतीय प्रेस का मुक्तिदाता कहा जाता है? Option number B Charles Metcalfe को। टू नंबर क्वेश्चन है आपका कि नौसेना विद्रोह निम्नलिखित में से किस जहाज से शुरू हुआ? Option number D H M I S Talwar से। थ्री नंबर क्वेश्चन है आपका कि भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान मंजरी सेना और बानर सेना का गठन कब किया गया? ऑप्शन नंबर बी सविनय अवज्ञा आंदोलन में। फोर नंबर क्वेश्चन कि गांधी जी को किसने इस बात के लिए राजी किया कि नमक सत्याग्रह को पुरुषों तक सीमित न रखा जाए? Option number D Kamala Devi Chattopadhyay ने। फाइव नंबर क्वेश्चन है आपका कि उन्नीस सौ उनचालीस में सुभाष चंद्र बोस और उनके वामपंथी समर्थकों द्वारा किस संगठन की स्थापना की गई? Option number A Forward Bloc की।
सिक्स नंबर क्वेश्चन है कि भारत में कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना किस किसने और किस वर्ष की? ऑप्शन नंबर बी 1925 में एम एन रॉय ने की। सेवन नंबर क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से किसने खिलाफत आंदोलन के संबंध में कहा था कि हिंदुओं और मुसलमानों में एकता स्थापित करने का ऐसा अवसर आगे सौ वर्षों तक नहीं मिलेगा? Option number A Mahatma Gandhi ने यह कहा था। अगला एट नंबर क्वेश्चन कि पाकिस्तान शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया? Option number B Chaudhry Rahmat Ali ने। अगला क्वेश्चन है आपका नाइन नंबर कि 1920 में निम्नलिखित में से किसने अपना नाम परिवर्तित कर स्वराज्य सभा रख लिया? Option number A All India Home Rule League ने। टेन नंबर क्वेश्चन है कि किस हड़प्पा स्थल से चावल उगाने का साक्ष्य प्राप्त हुआ है? ऑप्शन नंबर सी रंगपुर से। अगला क्वेश्चन है आपका ग्यारह नंबर कि वैदिक काल में निम्नलिखित में से किस संस्कार से दूसरे जन्म का आरंभ माना जाता था? ऑप्शन नंबर ए शिक्षा की शुरुआत के लिए उपनयन संस्कार से। बारह नंबर क्वेश्चन है कि सिंधु घाटी सभ्यता में अग्नि पूजा अग्नि पूजा किस स्थान पर खोजी गई अग्निदेवी से सिद्ध होती है? ऑप्शन नंबर सी कालीबंगा से। अगला थर्टीन नंबर कि निम्नलिखित में से किस एक का श्रेय समुचित रूप से निम निम्बार्काचार्य को दिया जाता है? ऑप्शन नंबर ए द्वैताद्वैत को। अगला है फोर्टीन नंबर कि भारतीय संविधान के भाग चार के अंतर्गत अनुच्छेद पच्चीस संबंधित है। ऑप्शन नंबर सी धर्म की स्वतंत्रता से। फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान के किस भाग में वह किन अनुच्छेदों में नागरिकता संबंधित प्रावधानों का उल्लेख मिलता है? ऑप्शन नंबर बी भाग दो में अनुच्छेद पाँच से ग्यारह तक। सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन है कृषि और पशुपालन को आधुनिक और वैज्ञानिक आधार पर करने का उल्लेख भारतीय संविधान के किस अंग में है? ऑप्शन नंबर ए राज्य के नीति निर्देशक तत्व। सेवनटीन नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस सदन की अध्यक्षता ऐसे व्यक्ति द्वारा होती है जो उसका सदस्य नहीं होता है? Option number C Rajya Sabha. Eighteen number question है कि भारत के उच्चतम न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या में वृद्धि करने की शक्ति किसमें निहित है? ऑप्शन नंबर बी संसद में। अगला क्वेश्चन है आपका उन्नीस नंबर कि भारत में किसी विधेयक को धन विधेयक प्रमाणित करने के लिए प्राधिकृत है? ऑप्शन नंबर सी लोकसभा का अध्यक्ष। बीस नंबर क्वेश्चन है कि राज्य विधान परिषद के कितने सदस्य विधानसभा द्वारा चुने जाते हैं? ऑप्शन नंबर बी एक बटा थर्ड सदस्य। इक्कीस नंबर क्वेश्चन है कि मानव विकास सूचकांक किस अर्थशास्त्री की देन है? ऑप्शन नंबर डी महबूब महबूब अल हक की देन है। बाईस नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में करों में से कौन सा केंद्र सरकार के लिए राजस्व का एक स्रोत नहीं है? ऑप्शन नंबर बी आयकर, ये स्रोत नहीं है। सीमा शुल्क, निगम कर और भू राजस्व ये इसका स्रोत है।
तेईस नंबर क्वेश्चन है कि भारत में सबसे पहले किस राज्य में मूल्य वर्धित कर लागू हुआ? ऑप्शन नंबर सी हरियाणा में। नेक्स्ट है ट्वेंटी फोर नंबर कि दक्षिण अमेरिका के मध्य अक्षांशीय घास के मैदान को क्या नाम है? Option number B pampas. Twenty five number question है कि आखिर सर्वग्राही मिट्टी के रूप में किसे जाना जाता है? ऑप्शन नंबर सी लाल मिट्टी को। ट्वेंटी सिक्स नंबर क्वेश्चन है कि भारत में कौन सा स्थान ज्वारीय तरंगों द्वारा ऊर्जा उत्पादन के लिए आदर्श स्थिति प्रदान करता है? ऑप्शन नंबर सी कच्छ की खाड़ी। ट्वेंटी सेवन नंबर क्वेश्चन है ग्रेट साल्ट झील कहाँ स्थित है? ऑप्शन नंबर सी अमेरिका में। ट्वेंटी एट नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन एक सही सुमेलित नहीं है? Right answer option number C Nagarjuna Sagar Godavari नदी, ये सही मैच नहीं कर रहा है। नांगल बांध सतलज नदी ये सही है। सरदार सरोवर परियोजना नर्मदा नदी और हीराकुंड बांध महानदी, तो ये सही है। ऑप्शन नंबर सी आपका गलत हो जाएगा। अगला ट्वेंटी नाइन नंबर की पश्चिमी एवं पूर्वी घाटों का मिलान कहाँ होता है? ऑप्शन नंबर बी नीलगिरी की पहाड़ियाँ पर। थर्टी नंबर क्वेश्चन है आपका कि शैतान का गोल्फ कोर्स नाम से प्रसिद्ध मृत्यु की घाटी किस देश में स्थित है? ऑप्शन नंबर बी यूएसए में। थर्टी फर्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि आज़ाद दस्ता के गठन के स्थान एवं कार्य क्षेत्र का चयन करें। ऑप्शन नंबर डी गठन नेपाल और कार्यक्षेत्र संपूर्ण भारत, भारत में था। अगला थर्टी टू नंबर की निम्न में से कौन से युग्म सुमेलित नहीं है? प्राकृतिक धरोहर और स्थान और स्थल देखिएगा, तो देखिएगा कौन इसमें से सही मैच नहीं कर रहा है। तो ऑप्शन नंबर ए देखिएगा एलिफेंटा गुफा है, ये कर्नाटक, तो ये मैच नहीं कर रहा है। फतेहपुरी सिकरी उत्तर प्रदेश, सुंदरवन नेशनल पार्क पश्चिम बंगाल और सूर्य मंदिर उड़ीसा, ये सभी मैच कर रहे हैं, लेकिन ऑप्शन ए मैच नहीं कर रहा है। थर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन है आपका, एस्थेनोस्फीयर पृथ्वी की डैश के ऊपरी हिस्से का अत्यधिक श्यान यांत्रिक रूप से दुर्बल एवं तन्नीय विकृतिशील क्षेत्र है। Option number A strontium eighty nine. अगला क्वेश्चन है आपका थर्टी फोर नंबर कि विटामिन सी के विषय में सत्य कथन को चुनिए। ऑप्शन नंबर सी देखिएगा कि यह प्रतिरक्षा प्रणाली को मजबूत करता है, यह गर्म करने पर नष्ट हो जाता है और यह दूध में नहीं पाया जाता है। तो right answer option number C आपका सही हो जाएगा। अगला थर्टी फाइव नंबर कि पायरोमीटर किसके मापन में प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन नंबर बी उच्च ताप में। थर्टी सिक्स नंबर है कि एक माइक्रोन बराबर है। Option number D zero point zero zero one millimetre के। थर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन है वही किसी मनुष्य द्वारा पृथ्वी पर लगाया गया दाब महत्तम होगा यदि मनुष्य एक पैर पर खड़ा हो तब। तो ऑप्शन नंबर ए आपका सही है।
थर्टी एट नंबर क्वेश्चन है कि नाभिकीय रिएक्टर और परमाणु बम में यह अंतर है कि नाभिकीय रिएक्टर में श्रृंखला अभिक्रिया नियंत्रित होती है, तो ऑप्शन नंबर बी आपका सही है। अगला आपका थर्टी नाइन नंबर की गुरुत्वाकर्षण के सार्वभौमिक नियम का प्रतिपादन किसने किया? Option number C Isaac Newton ने। फोर्टी नंबर क्वेश्चन है कि मायोपिया निकट दृष्टि दोष को ठीक किया जाता है, ऑप्शन नंबर सी अवतल लेंस से, और दूरदृष्टि को उत्तल लेंस से ठीक किया जाता है। अगला क्वेश्चन है फोर्टी वन नंबर की बैरोमीटर के पाठ्यक्रम में अचानक गिरावट दर्शाता है, ऑप्शन नंबर डी आंधी एवं तूफान का आना। फोर्टी टू नंबर की विद्युत मोटर में विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा, ऊर्जा में बदला जाता है, ऑप्शन नंबर डी सही है। फोर्टी थ्री नंबर है आपका ब्रोमीन सामान्य ताप पर होती है द्रव्य, तो ऑप्शन नंबर डी आपका सही है। फोर्टी फोर नंबर क्वेश्चन की सोडा वाटर की बोतल खोलने पर निकलने वाली गैस है, option number A carbon dioxide gas. Forty five number की मनुष्य में वृक्क तंत्र का एक भाग है, ऑप्शन नंबर डी उत्सर्जन के लिए। फोर्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा जैव रूपांतर मानव शरीर को अधिकतम ऊर्जा प्रदान करता है? Option number B ATP ADP. Forty seven number की पारिस्थितिकीय तंत्र के दो संगठन होते हैं, ऑप्शन नंबर ए जैव एवं अजैव। फोर्टी एट नंबर क्वेश्चन है कि यदि जहाज नदी से समुद्र में प्रवेश करेगा तो क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए हल्का ऊपर उठ जाएगा। फोर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन है कि सीटी स्कैन में प्रयोग किया जाता है, ऑप्शन नंबर ए एक्सरे का। फिफ्टी नंबर क्वेश्चन है कि विद्युत मोटर कम वोल्टेज में प्रयोग करने से जल जाएगा क्योंकि विद्युत धारा अत्यधिक प्रवाहित होने लगेगा, इसीलिए, तो ऑप्शन नंबर ए आपका सही है। तो इसका आंसर किया है, मैच कर लीजिएगा। नेक्स्ट देखते हैं स्मरणीय तथ्य के बारे में देखते हैं। तो सूर्य का व्यास कितना होता है? तेरह लाख बावन हजार किलोमीटर। सूर्य हमारी पृथ्वी से बड़ा है लगभग तेरह लाख गुना। पृथ्वी को सूर्य ताप का मिलता है दो अरब भाग। अगला है कि सूर्य के प्रकाश को पृथ्वी तक पहुंचने में लगता समय आठ मिनट सोलह सेकंड के करीब। चंद्रमा के प्रकाश को पृथ्वी तक पहुंचने में समय लगा तो वन पॉइंट थ्री सेकेंड लगता है। पार्थिव ग्रह का उदाहरण है बुध, शुक्र, पृथ्वी एवं मंगल। ब्राह्म्य ग्रह का उदाहरण है बृहस्पति, शनि, अरुण और वरुण। सूर्य के सबसे निकट स्थित ग्रह कौन है? तो बुध। पृथ्वी के सबसे निकट स्थित ग्रह कौन है? तो शुक्र। पृथ्वी स्थित है तो मंगल एवं शुक्र के मध्य। पश्चिम से पूर्व की ओर घूर्णन करने वाली ग्रह कौन है? तो शुक्र एवं अरुण। वैसा ग्रह जिसका कोई भी उपग्रह नहीं है तो बुध तथा शुक्र। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये सबसे छोटा एवं सबसे हल्का ग्रह कौन है? तो बुध है। किस ग्रह की विशेषता उसकी चुंबकीय गुण का होना है? तो बुध है। सबसे गर्म एवं चमकीला ग्रह कौन है? तो शुक्र है।
और कौन सा ग्रह घनत्व आकार में लगभग पृथ्वी के समान है? तो शुक्र। और सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह कौन है? तो बृहस्पति। फोबोस एवं डिमोस उपग्रह है मंगल के। और सौरमंडल का सबसे ऊंचा पर्वत निक्स ओलंपिक स्थित है तो मंगल ग्रह पर। अगला है आपका कि शनि ग्रह का सबसे बड़ा उपग्रह कौन है? तो टाइटन। सबसे कम घनत्व वाला ग्रह कौन है? तो शनि। अरुण ग्रह की खोज की थी किसने? तो विलियम हार्शेल ने। लेटा हुआ ग्रह के नाम से जाना जाता है अरुण को। वरुण ग्रह की खोज की थी किसने? तो जॉन गाले ने। किस ग्रह के चारों ओर मीथेन गैस का सघन बादल छाया रहता है? तो वरुण के। नेक्स्ट है आपका कि पृथ्वी का एकमात्र उपग्रह कौन है? चंद्रमा। सूर्य से पृथ्वी तक कुल दूरी कितनी है? तो एक सौ उनचास दशमलव छः मिलियन किलोमीटर। पृथ्वी पर दिन और रात होते हैं तो घूर्णन गति के कारण। पृथ्वी पर ऋतु परिवर्तन होते हैं तो परिक्रमण के कारण ऋतु परिवर्तन होते हैं। तो फ्रेंड्स इसका आंसर की मैच कर लीजिएगा और इसका पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम से ज्वाइन होके आप इसका पीडीएफ भी ले सकते हैं। तो देखते हैं फ्रेंड्स हम लोग practice set नंबर 53 का फर्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन है आपका कि किस वाद में उच्चतम न्यायालय में यह व्यवस्था दी गई है कि प्रस्तावना संविधान का एक भाग है? Option number C Kesavananda Bharati वाद में। अगला क्वेश्चन है दो नंबर कि निम्नलिखित में से कौन राज्यों के पुनर्गठन से संबंधित नहीं है? ऑप्शन नंबर सी राजमन्नार समिति, ये राज्यों के पुनर्गठन से संबंधित नहीं है। जे बी जे बी पी समिति, फजल अली आयोग और घर आयोग, ये जो है ये सभी जो है वो राज्य पुनर्गठन से संबंधित है। अगला आपका थ्री नंबर क्वेश्चन कि भारतीय संविधान में किस आधार पर अल्पसंख्यकों का निर्धारण किया गया है? ऑप्शन नंबर सी भाषाई एवं धार्मिक आधार पे। अगला क्वेश्चन है आपका फोर नंबर, संविधान की कार्यप्रणाली की समीक्षा के लिए 11 सदस्यीय आयोग के गठन के वर्ष और अध्यक्ष के सुमेलित युग की पहचान कीजिए। ऑप्शन नंबर ए वर्ष 2000, न्यायमूर्ति एम एन वेंकटचलैया। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा। अगला है आपका फाइव नंबर क्वेश्चन की 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में लिंगानुपात एवं बाल लिंगानुपात के सही जोड़े का चयन कीजिए। ऑप्शन नंबर ए 943 और 919। अगला है आपका सिक्स नंबर क्वेश्चन कि उपयोगिता का गण गणनावाचक सिद्धांत किसने दिया था? ऑप्शन नंबर बी मार्शल ने। सेवन नंबर क्वेश्चन है आपका कि कॉफ़ी की कीमत में वृद्धि से चाय के मांग पर क्या प्रभाव पड़ेगा? ऑप्शन नंबर सेवन बढ़ेगा। सेवन का ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा, बढ़ेगा। अगला आपका एट नंबर क्वेश्चन कि भारतीय रिजर्व बैंक में छोटे किसानों के रूप में किसे परिभाषित किया गया है? ऑप्शन नंबर डी एक हेक्टेयर से अधिक और दो हेक्टेयर से कम की भूमि वाले किसानों को।
अगला क्वेश्चन है आपका नाइन नंबर कि एक अंतरिक्ष यात्री पृथ्वी तल की तुलना में चंद्रमा पर अधिक ऊंची छलांग लगा सकता है क्योंकि चंद्रमा तल पर गुरुत्वाकर्षण बल पृथ्वी तल की तुलना से अत्यल्प है, इसीलिए ऑप्शन नंबर सी आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका टेन नंबर कि सर सी वी रमन को उनके किस कार्य के लिए नोबेल पुरस्कार मिला था? ऑप्शन नंबर बी प्रकाश के प्रकीर्णन के अध्ययन के लिए उन्हें नोबेल पुरस्कार दिया गया था। अगला नेक्स्ट है ग्यारह नंबर क्वेश्चन कि रडार का उपयोग किस लिए किया जाता है? ऑप्शन नंबर बी जहाज़ों, वायुयानों आदि को ढूंढने एवं मार्ग निर्देशन करने के लिए किया जाता है। ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन आपका कि रेटिना पर कैसा प्रतिबिंब बनता है? ऑप्शन नंबर डी वस्तु से छोटा एवं उल्टा। थर्टीन नंबर क्वेश्चन है कि पानी की बूंद किसकी भांति प्रतीत होती है? ऑप्शन नंबर डी अवतल लेंस की भांति। फोर्टीन नंबर क्वेश्चन है कि मानव शरीर का प्रतिरोध गीला में किसके समतुल्य होता है? ऑप्शन नंबर सी दस की पावर छः ओम के समतुल्य होता है। फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन है कि इनमें से किस अम्ल का प्रयोग फोटोग्राफी में होता है? ऑप्शन नंबर बी ऑक्जेलिक अम्ल का प्रयोग फोटोग्राफी में होता है। सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन है कि सोडियम वेपर लैम्प का प्रयोग स्ट्रीट लाइट में किया जाता है क्योंकि प्रकाश मोनोक्रोमेटिक होता है एवं जल बूंदों द्वारा अलग अलग नहीं होता है, इसीलिए तो ऑप्शन नंबर सी आपका सही हो जाएगा। सेवनटीन नंबर क्वेश्चन है किस विटामिन को शरीर संचयित नहीं कर सकता है? Option number C vitamin C. Eighteen number question है कि इनमें से कौन युग्म गलत है? ऑप्शन नंबर डी पोलियो बंदर, तो ये आपका गलत गलत है। तो प्लेग जो है वो चूहा से फैलता है, रेबीज कुत्ता से, और टेपवर्म जो होता है वो सुअर से, जो पोलियो है वो बंदर से है, तो ये आपका गलत है। अगला है नाइनटीन नंबर क्वेश्चन है किसी दर्पण से आप चाहे कितनी ही दूर पर खड़े हो आपका प्रतिबिंब सदैव सीधा प्रतीत होता है, संदर्भ दर्पण कौन से है? ऑप्शन नंबर डी या तो समतल अथवा उत्तल दर्पण। अगला क्वेश्चन है आपका बीस नंबर कि खाना बनाते समय यदि बर्तन की तली बाहर से काली हो रही है तो इसका मतलब है कि ईंधन पूरी तरह से नहीं जल रहा है, तो ऑप्शन नंबर बी आपका सही है। अगला आपका इक्कीस नंबर कि तंतुपास्थि संधि कहाँ पाई जाती है? ऑप्शन नंबर डी कपाल में। बाईस नंबर क्वेश्चन है कि मानव शरीर का कौन सा अंग अल्जाइमर रोग से प्रभावित होता है? ऑप्शन नंबर बी मस्तिष्क। तेईस नंबर क्वेश्चन है कि इनमें से कौन सुमेलित नहीं है? Option number A silver bromide कृत्रिम प्रकाश संश्लेषण, तो ये आपका गलत है। दूधिया मैग्नीशियम प्रतिअम्ल, लिथियम बाइकार्बोनेट गठिया का उपचार और सिल्वर आयोडाइड कृत्रिम वर्षा, तो आपका ये तीनों सही है और ऑप्शन नंबर ए आपका गलत है। ट्वेंटी फोर नंबर क्वेश्चन है कि इनमें कौन विद्युत चुंबकीय तरंग का उदाहरण नहीं है? ऑप्शन नंबर डी पराध्वनिकी ध्वनिकी किरणें, एक्स किरण, गामा किरण और पराबैंगनी किरण जो है ये चुंबकीय तरंग का उदाहरण है। अगला क्वेश्चन है ट्वेंटी फाइव नंबर कि समुद्री वातावरण में मुख्य प्राथमिक उत्पादक होते हैं। ऑप्शन नंबर ए फाइटोप्लैंक्टन्स जो होते हैं उस समुद्री वातावरण में मुख्य प्राथमिक उत्पादक होते हैं। अगला आपका ट्वेंटी सिक्स नंबर क्वेश्चन कि मास्टर ऑफ गॉड्स किस ग्रह को कहा जाता है? ऑप्शन नंबर बी बृहस्पति को। ट्वेंटी सेवन नंबर क्वेश्चन है कि मंदाकिनी एवं अलकनंदा के संगम पर स्थित नगर है। Option number C Rudraprayag. अगला क्वेश्चन है आपका ट्वेंटी एट नंबर कि भारत में सर्वाधिक भूभाग में किस प्रकार की मिट्टी पाई जाती है? ऑप्शन नंबर बी जलोढ़ मिट्टी। ट्वेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन है कि इनमें कौन सा प्लेट एशिया एवं प्रशांत महासागरीय प्लेट के बीच स्थित है? Option number C Philippine plate. Thirty number question है आपका कि देवताओं का प्रिय धम्म विजय को ही श्रेष्ठ विजय समझता है, यह किस शासक के शिलालेखों में वर्णित है? ऑप्शन नंबर सी अशोक के तेरहवें शिलालेख में यह वर्णित है। अगला क्वेश्चन है थर्टी फर्स्ट नंबर कि मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ने 1912 में एक उर्दू साप्ताहिक अल हिलाल शुरू किया है। सरकार द्वारा उस पर प्रतिबंध लगाने के बाद अल विलाक की स्थापना उन्होंने कब की? ऑप्शन नंबर सी 1915 ईस्वी में। बत्तीस नंबर क्वेश्चन है आपका कि the college of the Indian revolt निम्नलिखित में से किसकी एक पुस्तक थी? Option number D Syed Ahmad Khan की। थर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन है कि सुल्तान पृथ्वी पर ईश्वर की प्रतिनिधि है और उसका स्थान केवल पैगंबर के पश्चात है, यह किस सल्तनतकालीन शासक ने कहा था? ऑप्शन नंबर ए बलबन ने। थर्टी फोर नंबर क्वेश्चन है कि रणजीत सिंह की राजनीतिक राजधानी लाहौर थी, किस नगर को उसकी धार्मिक राजधानी कहा जाता था? ऑप्शन नंबर ए अमृतसर को। थर्टी फाइव नंबर है कि आधुनिक युग में पहली बार ब्राह्मी और खरोष्ठी लिपियों को पढ़ने का श्रेय किसको जाता है? Option number D James Prinsep को। थर्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से वह आयोग कौन सा है जिसमें सबसे पहले भारत में प्राथमिक एवं माध्यमिक शिक्षा का ध्यान दिया? Option number B Charles Wood आयोग ने। अगला है थर्टी सेवन नंबर कि उन्नीसवीं शताब्दी में सबसे पहले शुरू किए जाने वाला सुधार आंदोलन निम्नलिखित में से कौन सा था? Option number B Brahmo Samaj. Thirty eight number question है आपका कि औपनिवेशिक भारत में भारतीय विधवाओं के लिए शारदा सदन स्कूल की स्थापना किसने की? Option number B Pandit Ramabai ने। थर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन है कि अकबर के किस समकालिक शासक ने दिल्ली, आगरा और संभल पर अधिकार कर विक्रमादित्य की उपाधि ली? ऑप्शन नंबर ए हेमू ने।
फोर्टी नंबर क्वेश्चन है आपका कि 1916 ईस्वी में किस भारतीय गर्मपंथी ने कहा था कि कांग्रेस लॉर्ड डफरिन के दिमाग की उपज है? Option number D Lala Lajpat Rai ने। फोर्टी वन नंबर क्वेश्चन की पत्रकारिता के लिए ब्रिटिश सरकार द्वारा सजा पाने वाले पहले भारतीय कौन थे? Option number A Surendranath Banerjee. Forty two number question है कि बंगाल की निम्नलिखित घटनाओं को क्रमवार से सजाए। तो ऑप्शन नंबर सी देखिएगा, तो सबसे पहले है सिराजुद्दौला का नवाब बनना, उसके बाद है ब्लैक होल की घटना, फिर अलीनगर की संधि और लास्ट में प्लासी का युद्ध। तो ऑप्शन नंबर सी आपका सही है। फोर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन है कि ऋग्वेद में सर्वाधिक चर्चा किस जानवर का मिलता है? ऑप्शन नंबर बी घोड़ा का। अगला क्वेश्चन है आपका फोर्टी फोर नंबर कि महावीर स्वामी ने जैन धर्म के पूर्व चार व्रतों में किस एक व्रत को जोड़ा? ऑप्शन नंबर बी ब्रह्मचर्य। फोर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन है आपका कि पाली ग्रंथों के अनुसार गौतम बुद्ध के काल में गांव के कितने भेद बताए गए हैं? ऑप्शन नंबर ए तीन। फोर्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन है कि उत्तर वैदिक काल में किन दो कबीलों के एक होने से कुरु कबीला बना? ऑप्शन नंबर ए भरत एवं पुरु। अगला है फोर्टी सेवन नंबर की निम्नलिखित कलाक्रम घटनाओं का सही क्रम से सजाइए। देखिएगा फोर्टी सेवन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। तो सबसे पहले मुस्लिम लीग की स्थापना, उसके बाद हुआ लखनऊ समझौता, फिर हुआ बरदौली सत्याग्रह, लाहौर अधिवेशन और नमक सत्याग्रह। तो ऑप्शन नंबर डी आपका सही हो जाएगा। अगला आपका फोर्टी एट नंबर के जंतर मंतर का निर्माण किसने करवाया था? Option number D Sawai Jai Singh ने। फोर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन है कि अकबर द्वारा स्थापित अनुवाद विभाग में सबसे पहले किन पुस्तकों का अनुवाद किया गया? ऑप्शन नंबर ए सिंहासन बत्तीसी, अथर्ववेद और बाइबिल। इसका आंसर की मैच कर लीजिएगा। फिफ्टी नंबर क्वेश्चन है आपका कि पालों के समय में बौद्ध धर्म की किस शाखा का विशेष विकास हुआ? ऑप्शन नंबर ए ब्रजयान का। अब देखिए फ्रेंड्स, इसके स्मरणीय तथ्य को देख लेते हैं कि नीला ग्रह के रूप में जाना जाता है तो पृथ्वी को। पृथ्वी के सबसे निकट स्थित तारा सूर्य है और रात्रि में दिखाई देने वाला सर्वाधिक चमकीला तारा साइरस है। लिबनिजट्स पर्वत स्थित है चंद्रमा पर। जीवाश्म ग्रह के रूप में जाना जाता है चंद्रमा को। पृथ्वी से चंद्रमा का कितना भाग दिखता है तो 57%। चंद्रमा का द्रव्यमान पृथ्वी के द्रव्यमान का एक बटा इक्यासी भाग है। आगे है कि जब चंद्रमा पृथ्वी के निकट होता है तो उस स्थिति को क्या कहा जाता है तो सुपर मून कहा जाता है। और एक माह में दो पूर्णिमा हो तो दूसरी पूर्णिमा को कहा जाता है ब्लू मून। बौने ग्रह का उदाहरण क्या है तो यम, सेरस एवं चिरौन।
नेक्स्ट है आपका कि क्षुद्र ग्रह दिखाई पड़ते हैं मंगल एवं बृहस्पति ग्रह के बीच। पृथ्वी जब सूर्य से अधिकतम दूरी पर होती है तो उस स्थिति को कहा जाता है अपसौर चार जुलाई। पृथ्वी जब पृथ्वी जब सूर्य से न्यूनतम दूरी पर होती है तो उस स्थिति को कहा जाता है उपसौर तीन जनवरी। नेक्स्ट है कि पृथ्वी पर अक्षांशों का कुल संख्या कितनी है तो एक सौ इक्यासी। पृथ्वी पर देशांतर की कुल संख्या कितनी है तीन सौ साठ। किस तिथि को पृथ्वी पर दिन एवं रात बराबर होते हैं तो इक्कीस मार्च और तेईस सितंबर को। नेक्स्ट है क्या कि जब सूर्य एवं पृथ्वी के मध्य चंद्रमा होता है तो उस स्थिति को कहते हैं क्या तो सूर्य ग्रहण, अमावस्या के दिन होता है ये। नेक्स्ट है आपका कि जब सूर्य एवं चंद्रमा के मध्य पृथ्वी आता है तो उस, उस, इस, उस स्थिति को कहते हैं चंद्रमा, यानी कि चंद्र ग्रहण पूर्णिमा के दिन लगता है ये। संपूर्ण विश्व को कितने समय जोन में बांटा गया तो चौबीस। अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा कहा जाता है एक सौ अस्सी डिग्री देशांतर को। उत्तरी गोलार्ध पर सबसे बड़ा दिन होता है इक्कीस जून को और दक्षिणी गोलार्ध पर सबसे बड़ा दिन होता है तो बाईस दिसंबर को। तो देखिए फ्रेंड्स आंसर किए मैच कर लीजिए और नेक्स्ट हम लोग प्रैक्टिस सेट पे आते हैं, प्रैक्टिस सेट नंबर 54 को देखते हैं। इसका फर्स्ट क्वेश्चन है कि महाबलीपुरम में रथ मंदिरों का निर्माण किस वंश के शासकों द्वारा कराया गया था? तो वन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, पल्लवों द्वारा। अगला क्वेश्चन है दो नंबर कि कुषाण शासक कनिष्क बौद्ध धर्म की किस शाखा की अनुयायी था? ऑप्शन नंबर बी महायान का। थ्री नंबर क्वेश्चन है कि नवीनतम खोजों के अनुसार सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे बड़ा नगर है। Option number C Rakhigarhi. Four number question है कि पुस्तक द स्पिरिट ऑफ इस्लाम के लेखक कौन है? Option number D Syed Amir Ali. Five number question है कि ब्रिटिश हाउस ऑफ कॉमन्स का चुनाव लड़ने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? Option number C Womesh Chandra Banerjee. Six number question है आपका कि त्रिपुरी संकट के बाद कांग्रेस का अध्यक्ष किसे चुना गया? Option number C Rajendra Prasad को। सेवन नंबर क्वेश्चन है कि स्वतंत्रता आंदोलन में लीडर समाचार पत्र निम्नलिखित में से किसने शुरू किया था? Option number C Madan Mohan Malviya ने। अगला है आपका एट नंबर कि नगर और उनके संस्थापक के नाम के सही जोड़े का मिलान करिए। नगर है और ये संस्थापक है। तो देखिए अगर हम बात करें कि मुंबई, तो मुंबई जो है, मुंबई अर्नाल्ड ऑक्सियर, कलकत्ता की स्थापना जॉब शर्मा के ने किया और मद्रास का फ्रांसिस डे ने किया। तो right answer option number A आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका नाइन नंबर कि महात्मा गांधी को टाइम मैगजीन ने पर्सन ऑफ द ईयर कब नामित किया था? ऑप्शन नंबर ए 1930 ईस्वी में।
दस नंबर क्वेश्चन है कि जब महात्मा गांधी की हत्या हुई तब किसने कहा था कि कोई विश्वास नहीं करेगा कि ऐसे शरीर और आत्मा वाला कोई आदमी कभी इस धरती पर चला था? Option number C Albert Einstein ने कहा था। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है कि आगे किसी राज्य में पंचायतों के निर्वाचन की तिथि की घोषणा कौन करता है? ऑप्शन नंबर बी राज्य निर्वाचन आयोग करता है। ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन है आपका कि रविंद्रनाथ टैगोर को नाइटहुड की उपाधि ब्रिटिश सरकार ने कब दी, जिसे उन्होंने 1919 में वापस कर दिया था? ऑप्शन नंबर बी 1915 ईस्वी में। थर्टीन नंबर क्वेश्चन है कि मुस्लिम लीग का अगस्त प्रस्ताव के संबंध में क्या रुख नहीं रहा? Option number D dominion state का दर्जा मांगा गया, ये रुख नहीं था। अल्पसंख्यक संबंधित आश्वासन का स्वागत किया गया, ये सही था। पाकिस्तान की मांग नहीं माने जाने पर अस्वीकार कर दिया गया, ये भी सही था। और भारत के विभाजन को समस्या का अस्थायी हल माना गया, तो ये भी था। लेकिन आपका डोमिनियन स्टेट का दर्जा मांगा गया तो ये आपका नहीं था। अगला आपका फोर्टीन नंबर कि वर्ष 1928 में चंद्रशेखर आज़ाद के नेतृत्व में किस स्थान पर हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन का नाम बदलकर हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन किया गया? फोर्टीन का right answer option number C हो जाएगा, दिल्ली के फिरोज शाह कोटला में। फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन है कि पंद्रह वर्ष अठारह सौ सतासी के बाद लॉर्ड डफरिन ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को क्या कहकर संबोधित किया? ऑप्शन नंबर बी राष्ट्रद्रोही की संस्था। सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन है आपका कि निम्नलिखित में से किस आयोग समिति का संबंध ब्रिटिश भारत में अकाल से नहीं है? ऑप्शन नंबर डी हॉलैंड समिति 1916। सत्रह नंबर क्वेश्चन है आपका कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद शासन में हुए बदलाव के संबंध में असत्य कथन का चयन कीजिए। ऑप्शन नंबर सी भारत सचिव की सहायता हेतु भारत में एक परिषद गठित हुई, तो ये आपका गलत है। भारत का शासन ब्रिटिश सरकार के हाथ में लाया, ये सही है। भारत सचिव के पद का सृजन हुआ, ये भी सही है। गवर्नर जनरल का वायसराय कहा जाने लगा, तो ये भी सही है। अगला आपका एटीन नंबर क्वेश्चन कि जनता को राजनीतिक संघर्ष के लिए तैयार करने हेतु देश भ्रमण के दौरान गांधी जी को कोलकाता से किस वर्ष गिरफ्तार किया गया? ऑप्शन नंबर ए उन्नीस सौ उनतीस में। उन्नीस नंबर क्वेश्चन है आपका कि थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना वर्ष 1875 में कहाँ की गई थी? ऑप्शन नंबर बी न्यूयॉर्क में। बीस नंबर क्वेश्चन है कि राजा कृष्णदेव राय ने निम्नलिखित में से किस पुस्तक की रचना संस्कृत भाषा में की? Option number B Jambavati Kalyanam. इक्कीस नंबर क्वेश्चन है आपका कि तुलुगमा युद्ध नीति का प्रयोग किस युद्ध में मुगलों ने किया? ऑप्शन नंबर ए पानीपत के प्रथम युद्ध में।
बाईस नंबर क्वेश्चन है कि रेडियोधर्मी प्रदूषण से संबंधित निम्न कथनों में से कौन सही है? तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा कि यह पशुओं में अनुवांशिक परिवर्तन लाता है, तो ये सही है। और यह रक्त संचार में व्यवधान पैदा करता है, ये भी सही है। और यह कैंसर पैदा करता है, ये भी सही है। तो right answer option number C हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका तेईस नंबर कि भारत में ओसनिक नेशनल पार्क स्थित है। ऑप्शन नंबर डी कच्छ में। चौबीस नंबर क्वेश्चन है आपका कि नल्लामलाई की पहाड़ी किस राज्य में स्थित है? Option number C Andhra Pradesh में। पच्चीस नंबर क्वेश्चन है आपका कि अष्टमुदी झील किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन नंबर ए केरल में। अगला क्वेश्चन है छब्बीस नंबर कि निम्नलिखित घास के मैदान को मानचित्र के अनुसार से उत्तर से दक्षिण क्रम में सजाए। तो ऑप्शन नंबर देखिएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा पहले पंपास, उसके बाद कंपोस, उसके बाद हो जाएगा आपका सेलवास, उसके बाद लानोस। तो ऑप्शन नंबर सी आपका सही है। नेक्स्ट है आपका सत्ताईस नंबर क्वेश्चन कि निम्न निम्न महत्वपूर्ण पतनों एवं उससे संबंधित देश का सही मिलान करें। देखिएगा सत्ताईस का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगर हम बात करें काहिरा तो काहिरा मिस्र, वेलिंगटन तो वेलिंगटन का हो जाएगा आपका न्यूजीलैंड, मॉस्को तो मॉस्को का हो जाएगा रूस, और फोर है लिस्बन तो लिस्बन का हो जाएगा पुर्तगाल। तो ये फ्रेंड्स आपका कैपिटल है, याद रखिएगा, ठीक है। अगला है आपका ट्वेंटी एट नंबर कि भारत का उपराष्ट्रपति किस सदन का पदेन सभापति होता है? ऑप्शन नंबर सी राज्यसभा का। ट्वेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन कि महाधिवक्ता के पद का उल्लेख संविधान के कौन से अनुच्छेद में किया गया है? ऑप्शन नंबर सी अनुच्छेद एक सौ पैंसठ में। तीस नंबर क्वेश्चन है कि भारतीय न्यायिक व्यवस्था में जब जनहित याचिका की शुरुआत हुई उस समय भारत के प्रधान न्यायाधीश कौन थे? Option number D P N Bhagwati. इकतीस नंबर क्वेश्चन है कि संविधान सभा का आखिरी सत्र निम्नलिखित में से कब से कब तक चला था? ऑप्शन नंबर ए चौदह से छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास तक यह चला था। बत्तीस नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित संसदीय समितियों में से सदस्यों की संख्या के आधार पर सबसे बड़ी संसदीय समिति कौन सी है? ऑप्शन नंबर बी विभागीय अस्थायी समिति। थर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान अधिक कठोर तथा अधिक लचीले के मध्य एक अच्छा संतुलन स्थापित करता है। भारतीय संविधान के विषय में उपयुक्त कथन निम्न में से किसका है? Option number A K C Wheeler का। अगला थर्टी फोर नंबर के निम्नलिखित में से कौन सा रेडियोधर्मी तत्व नहीं है? Option number D cadmium. Radium, uranium, thorium ये जो है आपका रेडियोधर्मी तत्व है। थर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन है कि रेडियो एक्टिव युक्त गैस कौन सी है? Option number B R N. Thirty six number question है कि हाइड्रोजन के किस असमस्थानिक में न्यूट्रॉन नहीं होते हैं? Option number A protium.
थर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन है आपका कि चावल के अंकुर में वैकेन फुलिस सीडलिंग किस रोगजनक की वजह से उत्पन्न होता है? Option number A Gibberella fujikuroi. अगला आपका थर्टी एट नंबर क्वेश्चन कि ऑक्टेन संख्या किसकी गुणवत्ता का मापक है? ऑप्शन नंबर बी पेट्रोल की। थर्टी नाइन नंबर है कि संवहन द्वारा ऊष्मा का स्थानांतरण हो सकता है। ऑप्शन नंबर ए गैस एवं द्रव्य में। फोर्टी नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित अवस्थाओं में किसमें गीले कपड़े सबसे जल्दी सूख जाएंगे? ऑप्शन नंबर डी बीस परसेंट आर्द्रा और साठ परसेंट डिग्री सेल्सियस, साठ डिग्री सेल्सियस तापमान। फोर्टी वन नंबर क्वेश्चन है कि मनुष्य के आहारनाल का कौन सा प्रमुख भाग नहीं है? ऑप्शन नंबर डी यकृत। अमाशय, मुख गुहा, आंत जो है वह प्रमुख भाग है आहारनाल का। अगला आपका फोर्टी टू नंबर कि सेंधा नमक में कौन सा खनिज होता है? Option number B sodium. Forty three number question है आपका कि पसीना उस स्थिति में सबसे अधिक निकलता है जब जब ताप अधिक एवं हवा आर्द्र हो। फोर्टी फोर नंबर क्वेश्चन है कि सीएनजी में सर्वाधिक मात्रा में कौन सा तत्व मौजूद होता है? Option number B C H four. अगला क्वेश्चन है आपका फोर्टी फाइव नंबर की राष्ट्रीय विकास परिषद नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल का मुख्य संबंध होता है। ऑप्शन नंबर ए पंचवर्षीय योजना के अनुमोदन से। फोर्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन है कि हरे पौधे में प्रकाश संश्लेषण के अप्रकाशीय अभिक्रिया क्लोरोप्लास्ट में कहाँ संपन्न होती है? ऑप्शन नंबर डी केवल एस्टोमेटा में। फोर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन है कि जठर ग्रंथियों द्वारा स्रावित हाइड्रोक्लोरिक अम्ल डैश एंजाइम की क्रिया को आसान कर देता है। Option number A pepsin. Forty eight number question है कि निम्न में से कौन सा तत्व प्रोटीन संश्लेषण के लिए अनिवार्य है? ऑप्शन नंबर डी नाइट्रोजन। इसका आंसर आप लोग मैच कर लीजिएगा। नेक्स्ट है आपका फोर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन कि निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। तो अगर हम बात करें कि right answer option number A हो जाएगा हिस्टोलॉजी। तो हिस्टोलॉजी जो है वो क्या है? तो उत्तकों का अध्ययन है। लीमोलॉजी, लीमोलॉजी जो है देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे अगर हम बात करें हिस्टोलॉजी हो गया, अगर हम बात करें तो देखिए फ्रेंड्स सबसे पहले आपका है कि उत्तकों का अध्ययन, तो उत्तकों उत्तकों का अध्ययन हिस्टोलॉजी कहलाता है। उसके बाद है मृदा संबंधी अध्ययन, तो मृदा संबंधी अध्ययन पेडो पेडोलॉजी कहलाता है। उसके बाद वन के वृक्षों का अध्ययन, तो वन के वृक्षों तो सिल्वीकल्चर कहलाता है। झीलों तथा अलवणीय जलीय पादपों का अध्ययन तो लीमोलॉजी कहलाता है। तो ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका फिफ्टी नंबर क्वेश्चन कि इनमें से किसे पादप एवं जंतु का संयोजक जीव कहा जाता है? ऑप्शन नंबर सी यूग्लीना को पादप एवं जंतु जीवों का समूह कहा जाता है, संयोजक कहा जाता है। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे स्मरणीय तथ्य देखते हैं, विश्व की प्रमुख गर्म हवाएं हैं। तो देखिए अयाला जो है वह फ्रांस क्षेत्र में है, गर्म हवाएं, ठीक है। सुखोवे रूस एवं कजाकिस्तान, वाग्यो फिलीपींस द्वीप समूह, गारिच दक्षिण पूर्वी ईरान, सामून ईरान में, वर्गस दक्षिण अफ्रीका में और ट्रेमो ट्रेमोंटेन जो मध्य यूरोप में है। अब देखिए विश्व की प्रमुख ठंडी हवाएं, तो ठंडी हवा देखिएगा मिस्ट्रल स्पेन एवं फ्रांस के क्षेत्र में है, बोरा एड्रियाटिक तट, नॉट्री America, northern America, Pampero Argentina, Papagayo Mexico, Haboob Sudan, Sistan पूर्वी ईरान, नेवाडोस इक्वाडोर और वलीवाव अलास्का। तो एक बार देखिए फ्रेंड्स, इसको आप एक बार देख लीजिएगा, ठीक है। इसका आंसर की है, इसको आप लोग मैच भी कर लीजिएगा, ठीक है। और देखते हैं आज का हमारा practice set नंबर 55 का फर्स्ट क्वेश्चन कि भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त ने केंद्रीय विधानसभा में कब बम फेंका था। तो वन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, 8 अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस को उन्होंने बम फेंका था। अगला दो नंबर क्वेश्चन कि किस सल्तनत शासक के समय मंगोलों ने भारत पर प्रथम आक्रमण किया था। Option number B Iltutmish. Three number question है कि श्रीरंगपट्टनम की संधि निम्न में से किसके मध्य हुई थी। Option number D Tipu Sultan एवं कॉर्नवालिस के मध्य। फोर नंबर क्वेश्चन है कि प्रसिद्ध पुस्तक लीलावती किस विषय से संबंधित है। ऑप्शन नंबर सी गणित से। फाइव नंबर क्वेश्चन की मुगल काल में दारोगा का पद किस विभाग से संबंधित था। ऑप्शन नंबर बी टकसाल से। सिक्स नंबर क्वेश्चन है कि जिन्ना विभाजन चाहते हैं या नहीं, अब हम स्वयं विभाजन चाहते हैं, यह कथन निम्नलिखित में से किसका है। Option number C Vallabh Bhai Patel का। सेवन नंबर क्वेश्चन है कि लॉर्ड कर्जन के समय भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम कब पारित किया गया था। ऑप्शन नंबर सी उन्नीस सौ चार ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है आपका एट नंबर, वर्ष उन्नीस सौ चौंतीस में कांग्रेस समाजवादी दल का प्रथम अधिवेशन निम्नलिखित में से किस शहर में हुआ था। ऑप्शन नंबर ए पटना में। नाइन नंबर क्वेश्चन है कि लॉर्ड डलहौजी ने व्यापगत सिद्धांत के अंतर्गत भारतीय रियासतों को कितने भागों में बांटा था? ऑप्शन नंबर सी तीन भागों में। दस नंबर क्वेश्चन आपका कि अस्थायी बंदोबस्त पद्धति को किस गवर्नर जनरल के शासनकाल में लागू किया गया था? Option number C Lord Cornwallis के शासनकाल में। अगला है आपका ग्यारह नंबर क्वेश्चन कि सोम प्रकाश नामक समाचार पत्र किसने शुरू किया था? और right answer option number B Ishwar Chandra Vidyasagar ने। ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन है कि प्रसिद्ध पुस्तक जीवन की उत्पत्ति किसके द्वारा लिखी गई है? Right answer option number A Oparin के द्वारा। थर्टीन नंबर क्वेश्चन है कि एक नवंबर अठारह सौ अंठावन को महारानी विक्टोरिया का घोषणा पत्र इलाहाबाद में किसने पढ़कर सुनाया था? Option number B Lord Canning ने।
फोर्टीन नंबर क्वेश्चन है आपका कि अंतिम मराठा पेशवा कौन था? Right answer option number C Bajirao द्वितीय। फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन है कि संपूर्ण भारत में जनगणना का कार्य कब से शुरू किया गया? ऑप्शन नंबर सी अठारह सौ इक्यासी ईस्वी में। सोलह नंबर क्वेश्चन है कि शिमला का संत के नाम से किसे जाना जाता है? Option number C A O Hume को। सत्रह नंबर क्वेश्चन है कि बिहार में नखास पिंड आंदोलन का संबंध निम्नलिखित में से किस आंदोलन से है? ऑप्शन नंबर सी सविनय अवज्ञा आंदोलन से। एटीन नंबर क्वेश्चन है कि भारत में स्थलरुद्ध लैंडलॉक राज्यों की संख्या कितनी है जिसकी सीमा अंतर्राष्ट्रीय सीमा को स्पर्श नहीं करता है? ऑप्शन नंबर सी पाँच। उन्नीस नंबर क्वेश्चन है कि इन मैदानों को पश्चिम से पूर्व की ओर सही क्रम बताइए। तो ऑप्शन नंबर डी देखिए पहले है आपका रुहेलखंड का मैदान, उसके बाद है कि अवध का मैदान, उसके बाद है मगध का मैदान और लास्ट में क्या है तो मिथिला का मैदान। तो right answer option number D आपका सही हो जाएगा। बीस नंबर क्वेश्चन है कि, कि माही नदी किस खाड़ी या सागर में गिरती है? ऑप्शन नंबर बी खंभात की खाड़ी में। इक्कीस नंबर क्वेश्चन है आपका कि तालचेर उड़ीसा किस लिए प्रसिद्ध है? ऑप्शन नंबर बी कोयला खान के लिए। बाईस नंबर है आपका कि थारू जनजाति किस प्रदेश में नहीं मिलती है? Option number D Jammu Kashmir में। उत्तर प्रदेश में, बिहार में और उत्तराखंड में थारू जनजाति मिलती है। तेईस नंबर क्वेश्चन है कि विश्व की सबसे बड़ी प्लेट कौन सी है? Option number A Prashant plate. अगला क्वेश्चन है चौबीस नंबर की भूमिगत जल समस्त जल राशि का कितना प्रतिशत जल संचय करती है? ऑप्शन नंबर बी जीरो पॉइंट सिक्स eight प्रतिशत। ट्वेंटी फाइव नंबर क्वेश्चन है कि नमीब मरुस्थल का विस्तार क्षेत्र निम्नलिखित में से किन देशों में है? ऑप्शन नंबर डी देखिएगा अंगोला में, नामीबिया में और दक्षिण अफ्रीका में। अगला क्वेश्चन है आपका ट्वेंटी सिक्स नंबर, देखिएगा ये शहर है उसके नदी है, देखिएगा कि निम्न में से शहरों में से नदी के किनारे अवस्थित का सही मिलान करें। तो देखिए ट्वेंटी सिक्स का right answer option number C हो जाएगा। अगर हम बात करें छपरा, तो छपरा ये सरयू नदी के किनारे स्थित है। जहानाबाद जो है वह दरधा नदी के किनारे स्थित है। दरभंगा जो है वो आपका बागमती नदी के किनारे स्थित है और फतुआ जो है वो आपके पुनपुन नदी के किनारे स्थित है। अगला आपका ट्वेंटी सेवन नंबर कि घूमती हुई वस्तुओं की गति मापने के यंत्र को क्या कहते हैं? ऑप्शन नंबर बी गायरोस्कोप कहते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका ट्वेंटी एट नंबर कि समतल दर्पण से संबंधित निम्न कथनों में से कौन सा कथन असत्य है? ऑप्शन नंबर डी समतल दर्पण में बने प्रतिबिंब में पार्श्व उत्क्रमण नहीं होता है, तो ये गलत है। समतल दर्पण द्वारा बने प्रतिबिंब का आकार वस्तु के आकार से बराबर होता है, ये सही है। समतल दर्पण में प्रतिबिंब आभासी एवं सीधा होता है, ये भी सही है। और समतल दर्पण में दर्पण से बिंब की दूरी एवं दर्पण से प्रतिबिंब की दूरी हमेशा समान होती है, तो ये भी सही है। अगला क्वेश्चन आपका ट्वेंटी नाइन नंबर कि तेल जल की सतह पृष्ठ पर फैल जाता है, इसका मुख्य कारण क्या है? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा कि तेल का पृष्ठ तनाव पानी से कम होता है इसलिए। अब देखिए यहाँ पे बोला कि निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए, तो ये वाट, ये जूल है और ये इसका माप किससे मापा जाता है उसको हम लोग देखते हैं। तो थर्टी का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगर हम बात करें जूल को कार्य, यानी कि जूल का ऐसे मात्रा क्या होता है, कार्य होता है, ठीक है। और नेक्स्ट है आपका एम्पियर, तो एम्पियर को विद्युत धारा में मापते हैं, वाट को हम लोग सामर्थ्य यानी शक्ति में मापते हैं और वोल्ट को विभवांतर में मापते हैं। तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर बी आपका सही है। थर्टी का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। अगला क्वेश्चन है आपका थर्टी फर्स्ट नंबर कि निम्नलिखित में से किस बल के कारण दूध को मथने के पश्चात क्रीम दूध से पृथक हो जाता है? ऑप्शन नंबर सी अपकेंद्रीय बल। अगला क्वेश्चन थर्टी टू नंबर कि ध्वनि तरंगे निम्नलिखित में से किस माध्यम में नहीं चल सकेगी? ऑप्शन नंबर डी निर्वात में नहीं चल सकेगी, ठोस में, गैस में और द्रव में ये चल सकेगी। अगला आपका थर्टी थ्री नंबर कि बिजली चमकने से जंगलों में आग लग जाती है क्योंकि इसमें अत्यधिक मात्रा में होती है विद्युत ऊर्जा। तो ऑप्शन नंबर बी आपका सही है। थर्टी फोर नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किसने लेज़र का आविष्कार किया? ऑप्शन नंबर ए थियोडोर मैने ने। थर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन है आपका कि अल्फा किरणों के लिए निम्नलिखित कथन में कौन सा कथन सत्य नहीं है? ऑप्शन नंबर सी ये फोटोग्राफिक प्लेट पर कोई प्रभाव नहीं डालते हैं, तो ये आपका सत्य नहीं है। ये एक धन आवेशित करण किरण है, ये सही है। ये विद्युत क्षेत्र में ऋण आवेशित प्लेट की ओर अपेक्षित हो जाते हैं, ये भी सही है। और इनका वेग प्रकाश के वेग का एक बटा दस होता है, तो ये भी सही है। थर्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन है कि परमाणु भार के अनुसार तत्वों की सही क्रम को चिन्हित करें बढ़ते क्रम में। तो ऑप्शन नंबर सी देखिएगा, एल्युमिनियम, लोहा, तांबा और चांदी। थर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन है कि कच्चे आम में कौन सा अम्ल पाया जाता है? ऑप्शन नंबर सी टार्ट्रिक अम्ल पाया जाता है। थर्टी एट नंबर क्वेश्चन है कि ब्लीचिंग पाउडर में कौन सा रासायनिक यौगिक होता है? Option number B calcium oxychloride. Thirty nine number question है कि निम्नलिखित में से कौन सा बहुलक बुलेट प्रूफ वस्त्र बनाने में उपयोग किया जाता है? ऑप्शन नंबर सी पॉलीएमाइड। अगला क्वेश्चन है फोर्टी नंबर की सूखी सेल में निम्नलिखित में से कौन सी ऊर्जा पाई जाती है? ऑप्शन नंबर सी रासायनिक ऊर्जा। फोर्टी वन नंबर क्वेश्चन है कि गन मेटल में कौन सा अवयव रहता है? ऑप्शन नंबर बी तांबा, जस्ता एवं टीन रहता है। फोर्टी टू नंबर क्वेश्चन है कि भारतीय इस्पात प्रतिघटन लिमिटेड डैश का एक उदाहरण है। ऑप्शन नंबर बी सार्वजनिक क्षेत्र उद्योग का एक उदाहरण है। फोर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन है आपका कि जवाहर नवोदय विद्यालय की स्थापना के सिफारिश का आधार था। ऑप्शन नंबर ए राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी के तहत। फोर्टी फोर नंबर है कि जुगनू एक प्रकार का कीट है। ऑप्शन नंबर बी आपका सही है। फोर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन है क्या कि एपीफाइट्स अधिपादप वे पौधे हैं जो अन्य पौधे पर निर्भर है यांत्रिक अवलंब के लिए। तो ऑप्शन नंबर डी आपका सही है। फोर्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन है कि मनुष्य के शरीर की दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि निम्नलिखित में से कौन सी है? ऑप्शन नंबर ए अग्नाशय। फोर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन है कि हेपेटाइटिस बी होने का मुख्य कारण है। ऑप्शन नंबर बी विषाणु। फोर्टी एट नंबर क्वेश्चन है कि साधारणतः ओरोबैंकी खरपतवार पाया जाता है। ऑप्शन नंबर सी तंबाकू के खेत में। फोर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन है कि पौधे में एंजाइम सक्रियता निम्न में से किस तत्व के कारण होता है? Option number C M N के कारण होता है। फिफ्टी नंबर क्वेश्चन है आपका कि ग्लाइकोलाइसिस की क्रिया निम्न में से कहाँ संपन्न होती है? ऑप्शन नंबर ए कोशिका द्रव्य में यह संपन्न होती है। तो देखिए फ्रेंड्स इसका आंसर की मैच कर लीजिएगा। और फ्रेंड्स इसका पीडीएफ चाहिए तो प्लीज़ टेलीग्राम से ज्वाइन होकर इसका पीडीएफ भी आप लोग ले सकते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। प्लीज़ फ्रेंड्स अगर वीडियो अगर थोड़ा सा अच्छा लगेगा तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा फ्रेंड्स की वीडियो कैसा लगा। मैं डेली आप लोग से यही रिक्वेस्ट करता हूँ कि लाइक कीजिएगा, कमेंट करके बताइएगा और pcsmaker यूट्यूब चैनल पर अगर फर्स्ट टाइम होंगे तो प्लीज़ आप उसे सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा फ्रेंड्स, प्लीज़ एक बार कर लीजिए, आप लोग का सपोर्ट चाहिए, ठीक है। तो देखिए एशिया में स्थित प्रमुख मरुस्थल, ये इंपॉर्टेंट है, अल नाफूद सऊदी अरब में है, दस्त ए लूट ईरान में स्थित है, थार भारत एवं पाकिस्तान में, तकलामकान जो है वो चीन में स्थित है और गोबी मरुस्थल जो है वो चीन एवं मंगोलिया में स्थित है। अफ्रीका में स्थित प्रमुख मरुस्थल कालाहारी दक्षिण अफ्रीका में, सहारा उत्तरी अफ्रीका में, जुराब चाड में, बायुदा सूडान में और अल जौफ कहाँ है तो माली में स्थित है। उत्तरी अमेरिका में स्थित प्रमुख मरुस्थल रेड डेजर्ट है यूएसए में, मोजावो यूएसए में, कोलोराडो यूएसए में और चिहुआहुआना कहाँ है तो यूएसए एवं मैक्सिको में स्थित है और आपका सोनोरन जो है यूएसए एवं मैक्सिको में स्थित है। अब दक्षिण अमेरिका में स्थित प्रमुख मरुस्थल अटाकामा जो है चिली में स्थित है और पेंटागोनिया जो है वो अर्जेंटीना में स्थित है। ऑस्ट्रेलिया में स्थित प्रमुख मरुस्थल कौन है तो गिब्सन जो है वो पश्चिम ऑस्ट्रेलिया में स्थित है, ग्रेट सैंडी जो है पश्चिम ऑस्ट्रेलिया में स्थित है और ग्रेट विक्टोरिया जो है वो दक्षिण पश्चिम ऑस्ट्रेलिया में स्थित है। विश्व के प्रमुख पर्वत आल्प्स पर्वत मध्य यूरोप, गोलन की पहाड़ी मध्य एशिया, एपिनाइन पर्वत इटली में, एटलस पर्वत अफ्रीका में स्थित है। तो देखिए फ्रेंड्स इसका आप लोग आंसर की और मैच कर लीजिए और देखिए तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आपका जो ये जो वीडियो था यहाँ पे कंप्लीट होता है। देखिए फ्रेंड्स मैं टोटल नंबर ऑफ जो सेट कराया हूँ 41 से लेके 45 तक ना टोटल जो प्रैक्टिस सेट हुआ है फ्रेंड्स यहाँ पे 5 प्रैक्टिस सेट में कवर करा हूँ। तो फ्रेंड्स प्लीज़ लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। इसके पीडीएफ के लिए टेलीग्राम से ज्वाइन होकर इसका पीडीएफ ले सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय, जय हिंद दोस्तों।